Presenting CivilGuruji app available in Google Play Store. Download now.
Hello engineers, मैं engineer and corporate trainer Syed Mohammad Talha एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा YouTube channel civil Guruji highway construction में। इंजीनियर्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं ग्रेडियंट के बारे में कि ग्रेडियंट होता क्या है इंजीनियर्स, इसका पर्पस क्या होता है, क्यों हमें इसको प्रोवाइड करने की ज़रूरत पड़ती है अपने रोड कंस्ट्रक्शन में, इसके इफेक्ट क्या होते हैं इसको प्रोवाइड करने के बाद इंजीनियर्स, और इसका कैलकुलेशन हम लोग कैसे करेंगे। सो बने रहिएगा वीडियो के एंड तक अगर आपको पूरी डिटेल पर समझना है ग्रेडियंट के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो इंजीनियर, सबसे पहले समझते हैं कि ग्रेडियंट क्या होता है। अगर इसकी डेफिनेशन की बात करें इंजीनियर्स, जो एक सिंपल बेसिक डेफिनेशन है हमारे ग्रेडियंट की, वो क्या है? It is defined as the rate of rising or falls along the length of the road with respect to the horizontal is known as gradient of the road. जो हमारी रोड होती है इंजीनियर्स, उसमें जो राइज आता है और फॉल आता है उसकी लेंथ के अलोंग, और कौन सी length, with respect to horizontal length के अलोंग जो इंजीनियर्स हमारी राइज और फॉल आता है हमारी रोड में, उसी को इंजीनियर्स हम लोग ग्रेडियंट कहते हैं रोड का। In other words, it is a longitudinal slope provided to the formation level of the road along its alignment. जो हमारी रोड की फॉर्मेशन लेवल होती है, जहां से इंजीनियर्स हमारी रोड बननी स्टार्ट होती है, वहां से इंजीनियर्स जो हमारी लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में जो हम अपनी रोड पर स्लोप प्रोवाइड करते हैं, उसी स्लोप को इंजीनियर्स हम लोग क्या कहते हैं दूसरे नाम से, ग्रेडियंट। ग्रेडियंट को इंजीनियर्स कैसे एक्सप्रेस करते हैं हम लोग ड्राइंग पे? It is generally expressed in one in N. जहाँ पे भी आपका ग्रेडियंट होगा इंजीनियर्स, तो आपकी जो ड्राइंग प्रोवाइड की जाएगी रोड की क्रॉस सेक्शन की, वहाँ पे जो स्लोप लिखा होगा इंजीनियर्स की आपको कैसे स्लोप मेंटेन करते हुए चलना है, तो वो कुछ इस तरीके से ही लिखा होगा वन इन एन, जहाँ पे वन होगा इंजीनियर्स वर्टिकल यूनिट और एन जो होगी वो होगी आपकी हॉरिजॉन्टल यूनिट। अगर इंजीनियर्स आप लोग वन मीटर अगर वर्टिकल डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं तो N number of times engineers आप लोग हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में बढ़ेंगे। इसको आगे देखेंगे इंजीनियर्स कि हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे। ये जो ग्रेडियंट होता है इंजीनियर्स, इसको हम एज अ परसेंटेज में भी एक्सप्रेस करते हैं। इसके बाद इंजीनियर्स आगे बढ़ते हैं और इसकी कैलकुलेशन के बारे में समझते हैं कि हम लोग ग्रेडियंट को कैसे कैलकुलेट करते हैं। जैसे कि इंजीनियर्स आप लोग इस इमेज में देख रहे हैं कि ये मेरे पास एक रोड का क्रॉस सेक्शन है जो मेरे पास वन थाउजेंड मीटर का है। इसके बाद ये जो वर्टिकल लेंथ है मेरी, जहां पे मैं ग्रेडियंट प्रोवाइड कर रहा हूँ, वो कितना है मेरा ट्वेंटी फाइव मीटर। अब मुझे ये देखना है कि कितना ग्रेडियंट मैंने प्रोवाइड किया है, इसकी परसेंटेज कितनी है, कि मैं ये जो स्लोप मेंटेन करते हुए चल रहा हूँ, ये जो ग्रेडियंट है मेरा, ये कितने परसेंटेज मैंने ग्रेडियंट प्रोवाइड किया है वन थाउजेंड मीटर में। तो सिंपली मुझे इंजीनियर्स क्या फॉर्मूला लगाना पड़ेगा ग्रेडियंट को कैलकुलेट करने के लिए, vertical distance divided by horizontal distance and whole multiply by hundred.
सो इंजीनियर्स, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं इमेज में वर्टिकल डिस्टेंस मेरे पास 25 मीटर है एंड हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मेरे पास 1000 मीटर है और मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से। यहाँ से जो मुझे ग्रेडियंट की परसेंटेज मिली इंजीनियर्स वो मिली 2.5%। मतलब कि इंजीनियर्स 1000 मीटर में हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस में ट्रेवल किया तो उसके रिस्पेक्ट में जो मैं 25 मीटर स्लोप मैंने ग्रेडियंट प्रोवाइड किया तो उसकी जो परसेंटेज मेरे पास आई इंजीनियर्स वो कितनी आई, 2.5%। इसको इंजीनियर्स आप लोग ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर आप 40 मीटर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में बढ़ेंगे तो आपको 1 मीटर का स्लोप प्रोवाइड करना पड़ेगा उस 40 मीटर बढ़ने में। जैसे अगर आप डिवाइड करेंगे 25 मीटर को 1000 मीटर से तो आपके पास 1 डिवाइडेड बाय 40 वैल्यू आएगी। इसका मतलब यही हुआ कि अगर आप 1 मीटर वर्टिकल डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं तो आपको हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में 40 मीटर ट्रेवल करना पड़ेगा। तो ऐसे इंजीनियर्स आपको अपना ग्रेडियंट मेंटेन करते हुए चलना पड़ता है साइट पर। सेम एज इट इज ऐसे ही आपको ड्राइंग पर भी रिप्रेजेंट किया जाएगा कि आपको वन इज टू फोर्टी का ग्रेडियंट प्रोवाइड करना है, वन इज टू फिफ्टी का प्रोवाइड करना है या वन इज टू थर्टी का ग्रेडियंट प्रोवाइड करते हुए चलना है। अब समझते हैं इंजीनियर्स की पर्पस क्या होता है हमारा ग्रेडियंट का, कि हम लोग ग्रेडियंट क्यों प्रोवाइड करते हैं, क्या-क्या पर्पस हमारा जो ग्रेडियंट होता है वो फुलफिल करता है। तो जो सबसे पहला पर्पस होता है इंजीनियर्स की हम लोग क्यों ग्रेडियंट प्रोवाइड करते हैं वो है engineers to connect the two stations और points with each other which are located at different levels. जैसे कि इंजीनियर्स मेरे पास दो रोड है और मुझे दोनों रोड को कनेक्ट करना है, बट प्रॉब्लम क्या आ रही है कि जो मेरी पहली वाली रोड है उसका लेवल थोड़ा सा नीचे है एज कंपेयर टू सेकंड वाली रोड के लेवल के। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, उन दोनों के लेवल को मेंटेन करना पड़ेगा। तो मैं दो प्रोसेस यूज़ कर सकता हूँ। पहला क्या करूँगा इंजीनियर्स, कटिंग और फिलिंग करा के वहाँ पर दोनों लेवल को एक लेवल पर ले आऊँ, और दूसरा प्रोसेस क्या होगा इंजीनियर्स कि वहाँ पर मैं स्लोप प्रोवाइड कर दूँ, मतलब कि जो मेरी रोड नीचे लेवल पर है वहाँ से मैं स्लोप को मेंटेन करते हुए जो रोड मेरी अपवर्ड लेवल पर है उस पर जाके कनेक्ट करूँ उस स्लोप को, तो मेरा यहाँ पे एक फुलफिल हो जाएगा। मतलब कि क्या होगा कि एक रोड जो मेरी डाउनवर्ड लेवल में थी वो हमारी दूसरी रोड से जाके कनेक्ट हो जाएगी। तो ये हमारा पर्पस होता है वहाँ पर इंजीनियर्स, जहाँ पर हमारे जो लो रोड के बीच में लेवल में डिफरेंस आता है तो हम वहाँ पर ग्रेडियंट को प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद इंजीनियर्स जो नेक्स्ट पर्पस होता है वो क्या होता है, to provide effective drainage of rain water specially when the pavement is provided with the curbs. जैसे कि इंजीनियर्स हमारे पेवमेंट के ऊपर पानी आता है, रेन वाटर आता है, तो इंजीनियर्स वो हमारा जो रेन वाटर है वो आसानी से ड्रेन आउट हो जाए हमारे पेवमेंट के ऊपर। इसीलिए इंजीनियर्स हम लोगों को ग्रेडियंट वहाँ पर प्रोवाइड करना चाहिए जहाँ पर ज़्यादातर बारिश होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। उस जगह पर इंजीनियर्स ज़्यादातर हमें क्या करना चाहिए, थोड़ा सा ग्रेडियंट वहाँ पे लेते हुए चलना चाहिए, जिसकी वजह से जो हमारा रेन वाटर है वो जल्दी से जल्दी हमारे पेवमेंट के ऊपर से ड्रेन आउट हो जाए, जिससे जो हमारा पेवमेंट है वो जल्दी से डैमेज ना हो उस रेन वाटर की वजह से। इसके बाद इंजीनियर्स जो थर्ड पर्पस होता है वो क्या है, to construct the side drains economically. जैसे कि इंजीनियर्स अगर हम लोग ग्रेडियंट का यूज़ करेंगे अपनी रोड के ऊपर तो क्या होगा इंजीनियर्स, जो रेन वाटर है वो हमारे पेवमेंट के ऊपर रुकेगा नहीं और हमारा जल्दी से जल्दी ड्रेन आउट हो जाएगा हमारी ड्रेन्स में। इससे फ़ायदा क्या होता है इंजीनियर्स की जो हमारी ड्रेन होती है उसको हम आसानी से सिंपल वे में कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, जिससे हमारी जो ड्रेन है उसमें जो पैसा लगने वाला था वो उतना नहीं लगेगा अगर हम लोग ग्रेडियंट को आसानी से और अच्छे से प्रोवाइड करें अपनी रोड पेवमेंट के ऊपर। तो इसकी वजह से जो हमारे ड्रेन में लगने वाला पैसा है वो थोड़ा सा बच सकता है अगर हमने अच्छे से ग्रेडियंट प्रोवाइड किया है। उसके बाद इंजीनियर्स फोर्थ पर्पस क्या है हमारा, to make the earth work required for the road construction economic by balancing cutting and filling. जैसे कि इंजीनियर्स हम लोग अर्थवर्क कर रहे हैं, जहाँ पर भी हम लोग अपना रोड का कंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट कर रहे हैं, तो वहाँ पर क्या करना पड़ेगा इंजीनियर्स, अगर हम लोग ग्रेडियंट अच्छे से लेते हुए चल रहे हैं तो क्या होगा इंजीनियर्स, जो हमारे अर्थवर्क में लगने वाली कॉस्ट है इंजीनियर्स वो थोड़ी सी मिनिमाइज हो सकती है अगर हम लोग बैलेंस कर लें कटिंग और फिलिंग को। सो ये थे इंजीनियर्स हमारे पर्पस की हम लोग क्यों ग्रेडियंट को प्रोवाइड करते हैं। इसके बाद बात करते हैं इंजीनियर्स की इंपॉर्टेंस क्या होती है हमारी ग्रेडियंट की, कि ग्रेडियंट हमारा इतना क्यों इंपॉर्टेंट होता है और हमें इतना क्यों इसको लेते हुए चलना पड़ता है जब भी हम लोग अपना रोड का कंस्ट्रक्शन वर्क कर रहे होते हैं। The gradient is the most important part of the construction of road. It is essential to give properly required gradient to the road along the length of its alignment with respect to horizontal. Gradient जो होता है इंजीनियर्स वो हमारे रोड कंस्ट्रक्शन वर्क में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हम लोग जो ग्रेडियंट प्रोवाइड कर रहे हैं वो प्रॉपरली प्रोवाइड करें जैसे वहाँ पे रिक्वायरमेंट है उसको प्रोवाइड करने की। जो हमारा हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट है और जो हमारा वर्टिकल अलाइनमेंट है वो हम मेंटेन करते हुए चलें जैसे हमें ड्राइंग में गिवन है। उसके बाद इंजीनियर्स जो नेक्स्ट पॉइंट है वो क्या है, gradient allows movement of the vehicle on the vertical curves smoothly. जैसे कि इंजीनियर्स आपने वर्टिकल कर्व्स देखे होंगे, जैसे आप हिली एरिया में ट्रेवल कर रहे होंगे तो वहाँ पे जो हमारा ग्रेडियंट होता है वो हमें मेंटेन करते हुए चलना पड़ता है ज़्यादातर हिली एरिया में। क्यों इंजीनियर्स? क्योंकि जो हमारा व्हीकल का मूवमेंट है कर्व्स पर वो स्मूथली हो सके। अगर इंजीनियर्स हम लोग ग्रेडियंट को मेंटेन करते हुए नहीं चलेंगे और अनइवन ग्रेडियंट वहाँ पे प्रोवाइड करेंगे तो जो हमारा व्हीकल का मूवमेंट है उस कर्व के ऊपर वो स्मूथली नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से वहाँ पे इंजीनियर्स एक्सीडेंट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इसके बाद इंजीनियर्स थर्ड पॉइंट क्या है, the gradient also helps to drain off rain water from the surface of the roads. जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो हमारा सरफेस के ऊपर रेन वाटर आता है उसको जो हम ग्रेडियंट प्रोवाइड करते हैं उसको वो क्या मदद करता है कि उस रेन वाटर को ड्रेन आउट करने में हमारी मदद करता है, जिसकी वजह से जो हमारा रेन वाटर है वो पेमेंट के ऊपर ज़्यादा देर तक रुकता नहीं है और जो हमारा पेमेंट है वो जल्दी डैमेज नहीं होता है इस रेन वाटर की वजह से। इसके बाद इंजीनियर्स जो फोर्थ पॉइंट है वो क्या है, gradient are very helpful on curved roads in flat terrain where drainage problem arises. जहाँ पर इंजीनियर्स हमारी फ्लैट टेरेन होती है और कर्व रोड होती है वहाँ पर इंजीनियर्स हमें ग्रेडियंट को अच्छे से मेंटेन करते हुए चलने की ज़रूरत पड़ती है। वहाँ पे ग्रेडियंट एक मेजर रोल प्ले करता है। क्यों इंजीनियर्स? क्योंकि वहाँ पर क्या होता है इंजीनियर्स फ्लैट टेरेन में कि हमारा क्या होता है कि वहाँ पे ड्रेनेज की प्रॉब्लम अराइज हो जाती है, मतलब कि जो हमारा वाटर है वो पेमेंट के ऊपर ही रुक जाता है। तो इंजीनियर्स अगर हम वहाँ पे अच्छे से ग्रेडियंट प्रोवाइड करेंगे तो ये प्रॉब्लम हमारी दूर हो सकती है बहुत ही आसानी से और हमारा पेमेंट भी जल्दी डैमेज नहीं होगा। इसके बाद इंजीनियर्स जो लास्ट टॉपिक है उसके बारे में समझते हैं कि इफेक्ट क्या होता है ग्रेडियंट प्रोवाइड करने से। सो इंजीनियर सबसे पहला इफेक्ट क्या है, due to less sight distance at uphill gradients the speed of traffic is generally controlled by these heavy vehicles.
due to which the operating cost of the vehicles are increased and the capacity of the roads will have to be reduced. जैसे कि इंजीनियर्स आप लोग हिल में ट्रैवल कर रहे होंगे तो इंजीनियर्स क्या होगा कि वहाँ पे ग्रेडियंट अगर हमने ज़्यादा प्रोवाइड कर दिया तो वहाँ से क्या होता है इंजीनियर्स कि हम दूर तक ज़्यादा नहीं देख सकते, जिसकी वजह से इंजीनियर्स जो हमारी व्हीकल है उसके ऊपर कंट्रोल उतना अच्छा नहीं होता जितना हमारे फ्लैट टेरेन पे होता है। तो इसी वजह से वहाँ पर हैवी व्हीकल्स के एक्सीडेंट होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं इंजीनियर्स, और जो सर्विस चार्ज होता है इंजीनियर्स वो भी हमारा इंक्रीज हो जाता है अगर हम वहाँ पे सफिशिएंटली ग्रेडियंट नहीं प्रोवाइड करेंगे। उसके बाद इंजीनियर्स जो हमारी कैपेसिटी होती है रोड की वो भी रिड्यूस हो जाती है। इसके बाद इंजीनियर्स जो सेकंड इफेक्ट है हमारे ग्रेडियंट का वो क्या है engineers, due to high speed between heavy and light vehicles and between uphill and downhill gradient accidents abound in the gradients. High speed होने के कारण से इंजीनियर्स क्या होता है कि हैवी और लाइट व्हीकल्स के बीच में हाई स्पीड का डिफरेंस आ जाता है जब भी हम लोग अपहिल और डाउनहिल ट्रैवल करते हैं, जिसकी वजह से इंजीनियर्स क्या होता है कि एक्सीडेंट होने के चांसेस ग्रेडियंट पे बढ़ जाते हैं। जैसे कि जो हमारी हैवी व्हीकल है वो ग्रेडियंट के ऊपर जो स्लोप है हमारा उसके ऊपर धीरे चलेगी एज़ कंपेयर टू जो हमारी लाइट व्हीकल है, जिसकी वजह से क्या होगा इंजीनियर्स ओवरटेकिंग के चांसेस ज़्यादा होंगे और हो सकता है इंजीनियर्स कि वहाँ पे जो हमारी साइड डिस्टेंस है जो हमारी कम है ग्रेडियंट के ऊपर, जो हमारा लाइट व्हीकल है वो ज़्यादा दूर तक देख नहीं पा रहा जब वो ओवरटेक कर रहा है, तो हो सकता है इंजीनियर्स की सामने से कोई व्हीकल आ रही हो और हो सकता है कि उसको बचाने के चक्कर में उन दोनों व्हीकल्स का एक्सीडेंट हो जाए। तो ये प्रॉब्लम आती है ग्रेडियंट प्रोवाइड करने में। सो आई होप इंजीनियर्स आपको समझ में आ चुका होगा कि ग्रेडियंट क्या होता है, इसका पर्पस क्या होता है, इसका इंपॉर्टेंस क्या होता है और इसके इफेक्ट क्या होते हैं प्रोवाइड करने से। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इंजीनियर्स हम लोग समझेंगे कि कितने टाइप्स के हमारे ग्रेडियंट हम लोग जनरली प्रोवाइड करते हैं अपने रोड कंस्ट्रक्शन में। तब तक के लिए इंजीनियर्स वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और नोटिफिकेशन बेल आइकन को तो ज़रूर प्रेस करिएगा जिससे फ्यूचर में आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तब तक के लिए engineers thank you, keep learning, keep sharing.